Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो हमारा वीडियो है, आज का जो हमारे वीडियो का टॉपिक है या ये कह सकते हैं क्वेश्चन है, वो ये है कि आपके पार्टनर जो फ्यूचर स्पाउस होंगे, या हम ये कह सकते हैं आपके जो फ्यूचर में जो जीवन साथी होंगे वो कैसे होंगे, उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक होंगे, उनके क्या ट्रेट्स होंगे, इस रीडिंग के थ्रू हम देखेंगे। तो यहाँ पर मैंने आपके सामने तीन ऑप्शन रखे हुए हैं, option number one, option number two and option number three. यहाँ पर मैंने आपके लिए तीन डेक रखे हुए हैं और अच्छे से मेडिटेट कीजिए आप, और मेडिट मेडिटेट करके जिस पे भी जिस डेक पे भी आपका फोकस ज़्यादा जाता है या जिस डेक जो भी डेक आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, आप उस डेक की रीडिंग ले सकते हैं। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर यहाँ पर वन चूज़ किया है, लाइट से डेक, डेक है, और देखते हैं कि आपके जो पार्टनर होंगे वो कैसे होंगे। तो ये जिन जिनका भी ये ऑप्शन है उनकी रीडिंग हम देखते हैं कि उनके जो स्पाउस होंगे फ्यूचर में वो कैसे होंगे। यहाँ पर हम उनके ज़ोडिएक साइन भी देखेंगे, साथ साथ उनके इनिशियल्स देखेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, सेकंड टाइम आए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। और ये जो है ये एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सबके साथ रिजोनेट नहीं करेगी। डिवाइन या एंजल्स जिसको भी ये मैसेज या गाइडेंस देना चाहते हैं या उनको कुछ मैसेज देना चाहते हैं, उन्हीं के साथ ये रिजोनेट करेगी। तो यहाँ पर देखते हैं, बहुत सारे कार्ड्स निकल गए हैं, इतने सारे कार्ड्स नहीं लूँगी मैं, अपने आप आया है ये थ्री ऑफ कप्स। तो फर्स्ट जो कार्ड है थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, है ना। और यहाँ पर ये जो एनर्जी है, आप आपके जो फ्यूचर स्पाउस होंगे वो कैंसर, पाइसेस या स्कॉर्पियो हो सकते हैं। और सेकंड कार्ड जो है वो एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी हो सकते हैं आपके जो पार्टनर हैं।
Ace of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn हो सकते हैं। इतने सारे कार्ड्स नहीं लूँगी। यहाँ पर Two of Pentacles, Taurus, Taurus, Virgo, Capricorn हो सक हो सकते हैं। फिर है Six of Wands, Aries, Leo, Sag हो सकते हैं और थ्री ऑफ वॉन्ड्स। तो यहाँ पर जो ज़्यादातर जो मुझे एनर्जी जो है वो वॉन्ड्स की और पेंटिकल्स की ज़्यादा दिखाई दे रही है। मीन्स आपके पार्टनर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन या एरीज, लियो, सेज, ये तीन सिक्स ज़ोडिएक साइन जो हैं आपके पार्टनर के मुझे दिखाई दे रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके जो पार्टनर होंगे वो कैसे होंगे। तो सबसे पहले जो है थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। मीन्स आपके जो पार्टनर होंगे थोड़े से उनकी फ्रेंडशिप, फ्रेंड सर्कल बहुत ज़्यादा होगा और सेलिब्रेशन करना उनको बहुत ज़्यादा पसंद होगा। हर चीज़ को सेलिब्रेट करना, हर चीज़ में घूमना फिरना, एंजॉय करना फ्रेंड्स के साथ, ये उनको बहुत ज़्यादा पसंद होगा। एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। मीन्स जीत पसंद होगी, हर चीज़ को पाने की इच्छा। मीन्स अगर किसी चीज़ को पाना है तो पाना, उसको हर हर हाल में उसको पाने की कोशिश करना, इस तरह का उनका नेचर होगा और हार बिल्कुल उनको बर्दाश्त नहीं होगी। इस प्रकार के ये व्यक्ति होंगे। और साथ साथ इनका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होगा, बोलने में बहुत अच्छे होंगे और किसी को भी अपनी बोली से, अब किसी भी अपनी किसी को भी अपनी बात से बहुत जल्दी इम्प्रेस करने वाले पर्सन होंगे। और साथ साथ थोड़ा सा इनका जो इनकी जो बोली है थोड़ी थोड़ी सी हार्श भी हो सकती है। मीन्स एकदम सटीक जवाब देने वाले, मीन्स तुरंत हाजिर जवाब, इस तरह के व्यक्ति हो सकते हैं। फिर नेक्स्ट जो कार्ड है एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। मीन्स प्रॉस्पेरिटी पसंद होगी, इस तरह के होंगे। हो सकता है उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स इस तरह के हो सकते हैं कि उन्होंने बहुत छोटी उम्र से जो है अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट किया हो और बहुत ज़्यादा उनका बिजनेस जो है वो अब फ्लरिश कर गया हो। मीन्स किसी भी चीज़ चीज़ में, जिस भी चीज़ में हाथ डालें, इस तरह के व्यक्ति के वो फल फूल जाए, वो जो व्यापार है जिस चीज़ में भी हाथ डालेंगे वो फलेगा। इस तरह की उनकी थोड़ी सी सोच आ, सोच क्या उनकी थोड़ी सा नेचर इस तरह का होगा। मीन्स ये कह सकते हैं कि बिजनेस माइंडेड पर्सन, उनको बिजनेस के सब तौर तरीके पता होंगे, सारे स्ट्रेटजीज पता होंगी और एक बहुत अच्छे बिजनेसमैन मैं बोल सकती हूँ होंगे आपके जो पर्सन होंगे। टू ऑफ पेंटिकल्स, और टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, मीन्स बहुत अच्छे से चीज़ों में तालमेल बिठाने वाले, किस तरह से किस में तालमेल बिठाना है ये उनको बहुत अच्छे से आता होगा और हर चीज़ को मैनेज करने वाले, किसी भी परिस्थिति में एडजस्ट होने वाले, इस तरह के पर्सन आपके होंगे। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, यहाँ पर आपके जो पर्सन है वो लीडर हो सकते हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टी से भी रिलेटेड हो सकते हैं, बिजनेस के साथ साथ हो सकता है उनका कुछ पॉलिटिक्स में भी कुछ उनका पोस्ट हो सकता है या उनकी कोई उनका कोई स्टेटस हो सकता है। और जीत हमेशा उनको, एक लीडरशिप क्वालिटी भी होगी उनकी, मीन्स उनमें बहुत अच्छी लीडरशिप, वो किसी भी किसी भी चीज़ का बहुत अच्छे से नेतृत्व करने वाले व्यक्ति होंगे, बहुत अच्छी लीडरशिप उनके क्वालिटी होगी उनके अंदर। साथ साथ three of wands wands means जो भी काम करेंगे फ्यूचर को देखते हुए, उनको मीन्स फ्यूचर में सिक्योरिटी चाहिए और स्टेबिलिटी चाहिए, और जो भी काम करेंगे, जो भी उनके एक्शन होंगे वो फ्यूचर देखते हुए एक्शन करेंगे, मीन्स फ्यूचर देखते हुए काम करेंगे जो भी काम करेंगे। और हो सकता है उनका फॉरेन बिजनेस हो सकता है, फॉरेन से रिलेटेड कोई उनका बिजनेस भी हो सकता है। और भी हम कार्ड्स देखेंगे आपके जो स्पाउस, और भी हम कार्ड्स देखेंगे, इन कार्ड्स के थ्रू देखेंगे कि और क्या क्या उनमें उनके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक हो सकते हैं, ट्रेट्स हो सकते हैं, या ये कह सकते हैं उनके प्रोफेशन भी हो सकते हैं इसमें से। तो ग्रेट फॉर्च्यून उनका जो हो सकता है बहुत गुड लक हो, बहुत लकी पर्सन हो, लक बहुत अच्छा रहेगा उनका, बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी रहेगी उनकी लाइफ में। दूसरा जो है डिस्टेंट होराइजोन्स, मीन्स हो सकता है थोड़ा सा जिनसे भी आपकी मैरिज हो, जो भी आपके स्पाउस हो, वो आपकी या तो अब्रोड से हो सकते हैं या दूसरे स्टेट या सिटी से हो सकते हैं। और इम्प्रिजनमेंट का कार्ड है, मीन्स उनका जो हो सकता है उनका जो जेलर जेलर भी हो सकते हैं, जो जेल डिपार्टमेंट है उसमें भी उनकी जॉब हो सकती है।
और ऑफिशियल पर्सन हो सकते हैं, ये उनके प्रोफेशन हो सकते हैं। और भी हम देखेंगे और भी हम देखेंगे कि उनके क्या ट्रेड्स हो सकते हैं। सेलिब्रेशन फिर से आ गया। सेलिब्रेशन मीन्स उनको सेलिब्रेशन करना बहुत ज़्यादा पसंद होगा आपके पर्सन को। और हीलिंग, हीलर हो सकते हैं ये पर्सन, हो सकता है किसी हीलिंग फील्ड से हो, हीलर बहुत अच्छे होंगे, या तो मेडिकल फील्ड से हो सकते हैं या ओकल्ट साइंस से हो सकते हैं, हीलर होंगे आपके जो पर्सन होंगे। ऑर्डर ऑर्डिनरीनेस मीन्स उनमें एक चीज़ बहुत अच्छी होगी, मीन्स होगा उनके पास बहुत कुछ, बहुत बड़े बिजनेसमैन भी हो सकते हैं, और या ये कह सकते हैं कि बहुत पैसा होगा, बहुत प्रॉस्पेरिटी होगी, बट उनके अंदर एक ऑर्डिनरीनेस होगी, मीन्स डाउन टू अर्थ होंगे। मीन्स हर इंसान से, मीन्स उनको पैसे का कोई भी एटीट्यूड नहीं होगा, वो हर इंसान से एक इंसान की तरह मिलने वाले पर्सन होंगे, उनमें ऊंच नीच का कोई भी भाव नहीं होगा, इस तरह का उनका नेचर होगा। अंडरस्टैंडिंग, आप उन उनकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होगी, मीन्स किसी को भी बहुत जल्दी समझने वाले, किसी की भी अंडरस्टैंडिंग की, किसी भी की भी परिस्थिति को बहुत जल्दी भांपने वाले या जानने वाले पर्सन होंगे। तो ये थी जिन्होंने रीडिंग, जिन्होंने फर्स्ट पाइल चूज़ की थी। अब हम देखेंगे कि उनके इनिशियल्स क्या होंगे।
अब हम देखेंगे कि आपके जो पर्सन होंगे उनके इनिशियल्स क्या होंगे। एन हो सकता है उनका इनिशियल, एस हो सकता है, ए हो सकता है, फिर ए हो सकता है, आई हो सकता है या यू हो सकता है। तो ये उनके इनिशियल्स हो सकते हैं। ठीक है, I hope सबको दिखाई दे रहा होगा, ये उनके इनिशियल्स होंगे। तो जिन्होंने भी पाइल नंबर टू चूज़ की है या डेक नंबर टू चूज़ किया है या ये कह सकते हैं ऑप्शन नंबर टू चूज़ किया है, देखते हैं उनके पार्टनर कैसे होंगे। देखते हैं कि आपके पार्टनर कैसे होंगे। जिन्होंने भी पाइल नंबर टू चूज़ की है, आपके पार्टनर देखते हैं किस तरह के होंगे। आपके जो स्पाउस होंगे बहुत ही माइजर पर्सन होंगे, उनके दिल और दिमाग में बस पैसा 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 चलेगा, इस तरह के पर्सन हो सकते हैं आपके जो स्पाउस होंगे। पैसे पर बहुत फोकस करेंगे, बहुत ज़्यादा फोकस रहेगा पैसे पे। थोड़े से स्पिरिचुअल हो सकते हैं, स्पिरिचुअली दूसरों को गाइडेंस करने वाले पर्सन होंगे और ख़ुद भी स्पिरिचुअल खुद भी स्पिरिचुअल होंगे। तो मैजिशियन का कार्ड है, मीन्स कोई भी काम, बहुत ही ट्रिकी पर्सन, हर काम जो है किसी ना किसी जुगाड़ की मदद से, किसी ना किसी तरीके से मनवा लेना, इस तरह के पर्सन होंगे। साम दाम दंड भेद लगाकर अपना काम करवाने वाले पर्सन, जुगाड़ू किस्म के पर्सन बोल सकते हैं इनको।
और the chariot का कार्ड आया है। मीन्स बहुत ज़्यादा काम पर डिटरमाइन, बहुत ज़्यादा जो चीज़ उन्हें करनी है तो करनी है। उनका हर चीज़ पे बहुत अच्छा, अपने एम्स पे, अपने गोल्स पर बहुत अच्छा कंट्रोल होगा। उनको ये पता होगा कि उनको किस डायरेक्शन में, आप किस डायरेक्शन में बढ़ना है। और आपके जो पर्सन होंगे वो जो पर्सन होंगे वो जेमिनाई हो सकते हैं और जेमिनाई और वर्गो हो सकते हैं। वर्गो, जेमिनाई और कैंसर, ये तीन मुझे साइन जो है वो बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रहे हैं, ज़ोडिएक साइन उनके। और पेज ऑफ कप्स, पाइसेस, ये वाटर एनर्जी मुझे नहीं दिखाई दे रही, एक ही कार्ड आया है। और six of pentacles means Taurus, यहाँ पर अर्थ एलिमेंट ज़्यादा दिखाई दे रहा है तो टॉरस, वर्गो, कैप कैप्रिकॉन हो सकते हैं आपके जो पर्सन होंगे। और अब मैं उनके ट्रेट्स बताती हूँ कि ट्रेट्स किस प्रकार के होंगे उनके। देखो, पहले तो इस तर, इस तरह के पर्सन होंगे कि थोड़े से स्पिरिचुअल होंगे, थोड़े से क्या बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होंगे और दूसरों को रास्ता दिखाने वाले, दूसरों को गाइडेंस स्पिरिचुअली करने वाले और पैसे पर बहुत ज़्यादा फोकस, जो एक तरह के माइज़र भी बोल सकते हैं, माइज़र होंगे। पैसे के मामले में थोड़े से कंजूस होंगे, उनके दिल दिलो दिमाग में बस पैसा किस तरह से ज़्यादा प्रॉफिट कर लूँ, किस तरह से कौन सा ऐसा काम करूँ जिससे मुझे ज़्यादा प्रॉफिट हो जाए, या इस तरह का कह सकते हैं कि अपने इमोशंस को बहुत कंजूसी से बयान करने वाले, एक्सप्रेस करने वाले, इस तरह के भी पर्सन हो सकते हैं। मीन्स अपने इमोशंस किसी को नहीं दिखाएंगे और थोड़े से फोकस्ड, जो भी काम करना है उसके लिए बहुत ज़्यादा फोकस्ड रहेंगे, जो करना है सो करना है। उनको ये पता होगा कि अब उन्हें किस डायरेक्शन में प्लानिंग करनी है, किस में नहीं करनी है। और यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है बहुत अच्छे शिव भक्त भी हो सकते हैं, शिव जी के बहुत परम भक्त हो सकते हैं, शिव जी की बहुत पूजा करने वाले हो सकते हैं। और उनको ये भी पता होगा कि कौन सी चीज़ सही है, कौन सी चीज़ गलत है। इतना अच्छा उनका इंट्यूशन पावर होगा, किसी भी व्यक्ति को देखकर वो बता सकते हैं कि व्यक्ति कैसा है। और साथ साथ अच्छे बुरे का बहुत अच्छा उनको ज्ञान होगा। साथ साथ बहुत ज़्यादा fun loving person, funny type person, और थोड़े से रोमांटिक भी हो सकते हैं, तो थोड़ा सा फ्लर्ट करने वाले इस तरह के पर्सन हो सकते हैं। और साथ साथ मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन होंगे वो equal give and take means उनको दान धर्म करना बहुत पसंद होगा, बहुत ज़्यादा चैरिटी, बहुत ज़्यादा डोनेशन करने वाले पर्सन होंगे। अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि उनके प्रोफेशन भी देख लेते हैं, साथ साथ ट्रेड्स भी देख लेते हैं कि क्या होंगे। तो ऑक्यूपेशन जो होगा, हो सकता है उनका कोई ऑक्यूपेशन हो, कोई पेशा हो, या तो सी ए हो सकते हैं या एडवोकेट हो सकते हैं, आ, मतलब जो भी काम होगा प्रोफेशनल होगा। और पुलिस में भी हो सकते हैं, पुलिस डिपार्टमेंट में हो सकते हैं आपके जो पर्सन होंगे। थोड़ी सी हेल्थ को लेकर थोड़ी सी उनकी है हेल्थ जो है थोड़ी सी ख़राब रह सकती है, इस तरह के पर्सन होंगे, थोड़ी सी ख़राब, ज़्यादा हल्की तबीयत वाले पर्सन होंगे। और पेंटर भी हो सकते हैं, उनको हो सकता है किसी आर्टिस्टिक फील्ड में हो, क्रिएटिविटी में हो, उनकी हो सकता है क्रिएटिविटी बहुत अच्छी हो, बहुत अच्छे पेंटर पेंटर हो सकते हैं, या ये कह सकते हैं बहुत अच्छे पोएट हो सकते हैं, राइटर हो सकते हैं आपके पर्सन। और भी हम कार्ड्स देखेंगे, उनके ट्रेड्स देखेंगे इन कार्ड्स के थ्रू। रीबर्थ मतलब इस तरह के पर्सन रीबर्थ में विश्वास करने वाले, मीन्स अब जो चीज़ हो गई तो हो गई, उसको हम नए सिरे से करने वाले, एक नई सोच रखने वाले पर्सन। मीन्स जो हो गया सो हो गया, आप नए सिरे से स्टार्ट करते हैं जो भी हो गया। मीन्स इस तरह का जो पर्सन हो सकते हैं, या ये कह सकते हैं कि जो अब चीज़ें हो गई अब उसको ख़त्म करो और नई चीज़ों पर फोकस करें। इस तरह के पर्सन किसी भी चीज़ को तुरंत ख़त्म करने वाले, उसको लेकर बैठने नहीं वाले कि उसको खींच रहे हैं उन चीज़ों को, इस तरह के पर्सन बिल्कुल नहीं होंगे।
एडवेंचर, बहुत ही ज़्यादा एडवेंचरस काइंड पर्सन, एडवेंचर करने वाले, मीन्स साहसिक प्रकार के व्यक्ति, एडवेंचर्स में विश्वास करने वाले, हमेशा एक न्यू विजन के साथ आगे बढ़ने वाले पर्सन। और माइजर, आखिरकार आ ही गया माइजर। और कंजूस हो सकते हैं ये पर्सन, आपके पर्सन कंजूस बहुत होंगे, हमेशा कुछ ना कुछ उनका नया विजन रहेगा कि अब मुझे ये मेरा एम एम फुलफिल हो गया, अब मुझे दूसरा एम जो है वो फुलफिल करना है, इस तरह की प्रवृत्ति वाले पर्सन कह सकते हैं। अब देखते हैं कि आपके पर्सन के इनिशियल क्या होंगे। जी, आपके पर्सन का इनिशियल जो है वो जी हो सकता है, टी हो सकता है, ई हो सकता है, बी हो सकता है, ओ हो सकता है या एच हो सकता है। तो ये आपके पर्सन के इनिशियल हो सकते हैं। और मैंने आपको राशियां बताई दी थी, zodiac Virgo, Virgo, Gemini and and एक और थी कैंसर। ये तीन जो है ज़ोडिएक साइन मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहे हैं। तो जिन्होंने भी ये वाला पाइल चूज़ किया था या डेक चूज़ किया था, देखते हैं कि उनके पार्टनर कैसे होंगे।
तो सेवन ऑफ कप्स का कार्ड आया है, सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है, फाइव ऑफ कप्स का कार्ड आया है, स्टार का कार्ड आया है, सेवन ऑफ पेंटिकल्स और नाइट ऑफ वॉन्ड्स। तो मैं ज़ोडिएक साइन बता दे रही हूँ। यहाँ पर मुझे एक्वेरियस दिखाई दे रहा है, एक्वेरियस, कैंसर, पाइसेस और स्कॉर्पियो, ये पांच जो हैं ज़ोडिएक साइन, चार सॉरी चार ज़ोडिएक साइन मुझे बहुत स्ट्रांगली लग रहे हैं, Cancer, Pisces, Scorpio and Aquarius. तो यहाँ पर अब मैं आपके पार्टनर के ट्रेट्स भी बता दे रही हूँ, किस प्रकार के पर्सन होंगे। बहुत ज़्यादा कंफ्यूज प्रकार के इंसान, मीन्स उनको ये भी चाहिए, उनको वो भी चाहिए, डिसाइड नहीं कर पाएंगे, इस तरह के पर्सन। और तुरंत वॉक अवे करने वाले पर्सन होंगे, मीन्स जो चीज़ें उनको अच्छी नहीं लगती, जो लोग अच्छे नहीं लगते, अगर कहीं पर कुछ गलत बात हो रही है तो तुरंत उधर से उठकर चले जाने वाले पर्सन। और अगर कोई चीज़ उनको अच्छी नहीं लग रही है, अगर कोई जॉब उनको नहीं पसंद है या कोई काम उनको पसंद नहीं आ रहा है, तो तुरंत वो काम वाइंड अप करने वाले पर्सन, क्लोज करने वाले पर्सन। और कंफ्यूज तरह के पर्सन, मीन्स कंफ्यूज रहना, उनको बहुत सारे ऑप्शन उनके पास रखने वाले पर्सन, मीन्स एक चीज़ के पीछे वाले पीछे भागने वाले पर्सन नहीं। उनको ये लगेगा कि हाँ अगर मेरे को ये ऑप्शन नहीं मिला तो मैं मेरे पास दूसरा ऑप्शन है, इस तरह के पर्सन। और थोड़े से इमोशनल हो सकते हैं ये पर्सन, बहुत ज़्यादा पास्ट में रहने वाले हो सकता है पास्ट में उनके साथ बहुत कुछ गलत घटित हो चुका हो या कुछ अच्छी मेमोरीज ना हो, कोई अच्छे एक्सपीरियंस ना हो, तो उन एक्सपीरियंस को बार बार याद करने वाले पर्सन। इस तो ये जो इस तरह की जो एनर्जी होती है वो जो है नेगेटिव एनर्जी होती है, मीन्स हम बुरे एक्सपीरियंस को बार बार याद करने वाले, तो इस तरह के पर्सन होंगे।
मतलब जो कुछ है अभी उसको नहीं देखना है, पिछली चीज़ों को देखना है। ये ऐसे पर्सन, इसका इस तरह की एनर्जी वाले पर्सन। और यहाँ पर the star का कार्ड मीन्स एक्वेरियस, हो सकता है ये बहुत पॉपुलर पर्सन हो, इनकी पॉपुलैरिटी हो, स्टार सीड हो सकते हैं, हीलर हो सकते हैं, और हमेशा चीज़ों को वेट करने वाले, ऑब्जर्व करने वाले, बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व कर, करने वाले पर्सन, छोटी छोटी चीज़ों को देखना, छोटी छोटी चीज़ों को, बारीकियों को ध्यान में रखने वाले पर्सन भी हो सकते हैं ये। और साथ साथ नाइट ऑफ वॉन्ड्स, इस तरह की एनर्जी हमेशा इन एंड आउट, किसी भी चीज़ पर लंबे समय तक फोकस ना करने वाले, बहुत जल्दी बोर होने वाले पर्सन, और जो भी एक्शन लेना तुरंत एक्शन लेने वाले पर्सन, जो भी एक्शन लेना तो तुरंत लेना है किसी भी चीज़ का एक्शन, इस तरह के पर्सन हो सकते हैं आपके पार्टनर। अब देखते हैं उनके प्रोफेशन क्या हो सकते हैं। लवर्स, लवर्स का कार्ड आया है, हो सकता है आप दोनों लवर्स हों, और जिन्होंने भी ये पाइल चूज़ की हो वो जो हैं पहले से ही कनेक्शन में हो, मीन्स उनकी लव मैरिज हो ये, या सोलमेट भी कह सकते हैं दोनों, आप दोनों, मीन्स आप दोनों की बॉन्डिंग, आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होगी। और दोनों का ग्रेट फॉर्च्यून, ग्रेट फॉर्च्यून से मतलब यही है कि आप दोनों बहुत लकी पर्सन होंगे, दोनों को हो सकता है कि पसंद के ही पार्टनर मिले, तो इस तरह से ग्रेट फॉर्च्यून कह सकते हैं। चेंज, हमेशा उनको चेंज पसंद होगा। चेंज मीन्स यहाँ पर मैंने ये एनर्जी बताई थी नाइट ऑफ वॉन्ड्स, बहुत जल्दी चीज़ों से बोर होने वाले पर्सन, मीन्स उनको चेंज चाहिए हर थोड़े समय में, एक चीज़ से बहुत जल्दी बोर होने वाले पर्सन रहेंगे। वेल्दी मैन, वेल्दी रहेंगे, मीन्स बहुत एक तरह से कह सकते हैं wealthy person, wealthy man, rich person होंगे बहुत। अब हम देखते हैं ओशो ज़ेन कार्ड से भी देखते हैं आपके जो पर्सन के ट्रेट्स क्या होंगे।
ये कार्ड जो है बहुत स्लिपरी है, मुझे निकालने में ही, शफल करने में ही डर लगता है कि गिर ना जाए। कॉन्शियसनेस बहुत अच्छी होगी, बहुत ज़्यादा, और एबंडेंस रहेगी उनकी लाइफ में, बहुत ज़्यादा एबंडेंस पसंद करने वाले इंसान, और कॉन्शियस लेवल बहुत अच्छा रहेगा। फिर से माइजर आ गया, कंजूस हो सकते हैं ये पर्सन। फ्रेंडलीनेस मीन्स आप दोनों फ्रेंड हो सकते हैं, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो सकते हैं, और हो सकता है आपकी मैरिज हो जाए। तो इस तरह के पर्सन आपके हो सकते हैं। और मैंने आपको सारे ट्रेट्स लगभग बता ही दिए यहाँ कि किस तरह के पर्सन हो सकते हैं। हो सकता है बहुत मेडिटेशन करने वाले, उनका कॉन्शियस लेवल बहुत अच्छा होगा। हो सकता है ये बुद्ध भगवान के बहुत अच्छे भक्त हों और एबंडेंस पसंद करने वाले, मीन्स हमेशा लाइफ में उनको एबंडेंस चाहिए, खुशियाँ चाहिए, पैसा चाहिए, घूमना फिरना चाहिए, इस तरह के पर्सन। थोड़े से माइजर भी हो सकते हैं। माइजर मीन्स चीज़ों को सेव करके रखने वाले, या ये कह कह सकते हैं अपने इमोशंस जल्दी किसी को बताने ना वाले। और कंजूस भी हो सकते हैं, बहुत कंजूसी से पैसा खर्च करने वाले व्यक्ति। तो ये थे ट्रेट्स जिन्होंने भी pile number two choose sorry three choose की थी। अब देखते हैं उनके जो इनिशियल्स हैं वो क्या होंगे। ब्लैंक आ गया इनिशियल। आई आई हो सकता है, ई हो सकता है, आर हो सकता है, और डब्लू हो सकता है, एच हो सकता है। तो ये आप ये आपके पर्सन के इनिशियल्स हो सकते हैं। और ये ब्लैंक है, इसकी जगह मैं एक और निकाल देती हूँ। जेड हो सकता है आपके पर्सन का इनिशियल। तो ये थी रीडिंग। I hope कि आपके साथ रिजोनेट करे। अगर रिजोनेट करे तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन सी पाइल आपके साथ रिजोनेट कर कर रही है। और अगर मेरी वीडियो आपको लाइक पसंद आए हो तो प्लीज़ लाइक का पर क्लिक करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कौन सी पाइल आपके साथ रिजोनेट होती है। और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर नेक्स्ट जो भी आप टॉपिक चाहते हैं तो आप फ्रीली होकर मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आप किस टॉपिक पे अपना वीडियो चाहते हैं। तो ये थी रीडिंग जिन्होंने भी पाइल नंबर थ्री चूज़ की थी। I hope के सबके साथ रिजोनेट करे। Om Sai Ram, have a nice day.